हेलो इंजीनियर्स, तो इस वीडियो में हम समझेंगे कि Shear Wall क्या होता है, Shear Wall काम कैसे करता है और Shear Wall की लोकेशन क्या होनी चाहिए आपके बिल्डिंग के अंदर, और shear walls को हम कहाँ कहाँ प्रोवाइड करते हैं और कौन से स्ट्रक्चर में हमको Shear Wall को प्रोवाइड करना चाहिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे समझते हैं कि Shear Wall क्या होता है। Shear Wall देखिए यहाँ पे आपको डायग्राम में देख सकते हैं, यहाँ पे जो कंटिन्यूस वॉल जाती है हमारे फाउंडेशन लेवल से लेके हमारा जो टोटल हाइट होता है हमारे बिल्डिंग का वहाँ तक, इसको हम बोलते हैं Shear Wall. ये जो हमारा Shear Wall होता है वो होता है कंक्रीट का। जैसे हमारे कॉलम्स होते हैं, बीम्स होते हैं, उनके अंदर रेनफोर्समेंट होता है, सेम उसी तरह हमारा जो Shear Wall होता है उसके अंदर भी हमको रेनफोर्समेंट प्रोवाइड करना पड़ता है। और ये भी हमारे कॉलम की तरह हमारे फाउंडेशन लेवल से लेके हमारे पूरे जो टॉप हाइट है हमारे बिल्डिंग का वहाँ तक जाता है। ये जो हमारा Shear Wall है इसको हम यहाँ पे स्ट्रक्चर वॉल्स भी बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पे ये भी क्या करता है, हमारा लोड कैरी करता है। जैसे कि हमारे अदर स्ट्रक्चर मेंबर्स हैं, बीम्स, कॉलम्स है, वो भी क्या करते हैं, लोड कैरी करते हैं। सिमिलरली उसी तरह हमारा जो Shear Wall है वो भी लोड कैरी करता है, इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं, स्ट्रक्चर वॉल्स बोलते हैं। अब ये जो हमारा Shear Wall है ये कौन से टाइप के लोड्स कैरी करता है उसको समझते हैं। जनरली ये जो हमारे Shear Walls है ये हम प्रोवाइड करते हैं हमारे जो हाई राइज बिल्डिंग्स होते हैं उसके अंदर, क्योंकि जो हमारे हाई राइज बिल्डिंग होते हैं उसमें विंड फोर्सेस और अर्थक्वेक फोर्सेस का इफेक्ट ज़्यादा होता है, इसलिए यहाँ पे हमको Shear Wall प्रोवाइड करना पड़ता है। तो यहाँ पे जो हमारा बिल्डिंग स्ट्रक्चर है उसके बाद जो फोर्सेस आ रहे हैं due to wind, earthquake and shifting of ground due to movement of tectonic plates during earthquake, उसको रेजिस्ट करने का काम कौन करता है, हमारा Shear Wall करता है। और ये जो हमारा Shear Wall है इसको हम कहीं भी प्रोवाइड कर सकते हैं, हमारे एक्सटीरियर वॉल्स में भी प्रोवाइड कर सकते हैं और हमारे इंटीरियर वॉल्स में भी प्रोवाइड कर सकते हैं, लेकिन उसकी लोकेशन क्या होगी वो अभी हम थोड़ी देर में देखते हैं। और ये जो हमारे Shear Walls है ये मैंने आपको जैसा बताया हमारे फाउंडेशन लेवल से लेके हमारा जो फुल हाइट ऑफ बिल्डिंग होता है वहाँ तक हमारे Shear Wall जाते हैं। अब ये जो Shear Wall है ये काम कैसे करते हैं उसको समझ लेते हैं। Shear Wall का यहाँ पे जो सबसे मेन काम है वो हमारे स्ट्रक्चर को स्टेबिलिटी प्रोवाइड करना है ड्यू टू लेटरल फोर्सेस, यानी कि यहाँ पे जो लेटरल फोर्सेस आएंगे विंड और अर्थक्वेक के कारण, उससे हमारे स्ट्रक्चर को कोलैप्स होने से बचाने का काम को करता है हमारा Shear Wall करता है, ताकि जो हमारा स्ट्रक्चर है वो साइड में कोलैप्स ना हो जाए। क्योंकि जो हमारे स्ट्रक्चर में विंड लोड और अर्थक्वेक आते हैं उसके कारण यहाँ पे ट्विस्टिंग और टॉर्जनल फोर्सेस डेवलप होते हैं हमारे स्ट्रक्चर के अंदर, जिसके कारण यहाँ पे अनइवन सेटलमेंट हो सकता है हमारे स्ट्रक्चर में। तो उसको रेजिस्ट करने का काम ही कौन करता है, हमारा स्ट्रक्चर वॉल करता है, यानी कि हमारा Shear Wall करता है। तो जैसे ही यहाँ पे हमारे विंड और अर्थक्वेक फोर्सेस आएंगे हमारे स्ट्रक्चर वॉल क्या करेगा, वो लेटरल फोर्सेस को कन्वर्ट कर देगा वर्टिकल फोर्सेस में, और डायरेक्टली यहाँ पे वर्टिकल फोर्सेस हमारे फाउंडेशन लेवल में ट्रांसफर हो जाएंगे, जिससे कि हमारा जो स्ट्रक्चर है वो सेफ हो जाएगा। तो यही मेन काम होता है स्ट्रक्चर वॉल का।
यानी कि Shear Wall का। अब समझते हैं ये जो हमारा Shear Wall है इसको हमको कहाँ कहाँ प्रोवाइड करना चाहिए हमारे बिल्डिंग स्ट्रक्चर में। तो यहाँ पे जो हम Shear Wall को प्लेस करते हैं वो हमको हमारे जो स्ट्रक्चर होता है यानी कि जो हमारी बिल्डिंग होगी उसके सिमेट्रिकल हमको प्लेस करना चाहिए हमारे Shear Wall को। जैसा कि आप यहाँ पे डायग्राम में देख सकते हैं ये क्या है, हमारी एक बिल्डिंग स्ट्रक्चर है। तो यहाँ पे देखिए ये क्या हमारी वाई एक्सिस है और ये क्या है हमारी एक्स एक्सिस है। तो इस एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस दोनों के सिमेट्रिकल में क्या है हमारे शेयर वॉल्स प्लेस्ड है। तो देखिए ये जो हमारा एक्स एक्सिस है इसके यहाँ पे दो Shear Wall है दोनों कॉर्नर्स में, और सिमिलरली यहाँ भी क्या है दो Shear Wall है हमारे कॉर्नर्स में। या फिर चाहे तो आप ऐसे भी प्रोवाइड कर सकते हैं। दोनों ही कंडीशन में हमारी Shear Wall की स्ट्रेंथ क्या होगी, मैक्सिमम होगी, और जो हमारे लेटरल फोर्सेस आएंगे हमारे बिल्डिंग स्ट्रक्चर पे उसको हमारे शेयर वॉल्स इजीली ट्रांसफर कर पाएंगे हमारे फाउंडेशन में। तो अगर आप एक्सटीरियर में आपके शेयर वॉल्स को प्रोवाइड करना चाहते हैं तो आप इस हिसाब से प्रोवाइड कर सकते हैं। लेकिन अगर आप आपके शेयर वॉल्स को इंटरनली प्रोवाइड करना चाहते हैं यानी कि आपके स्ट्रक्चर के अंदर प्रोवाइड करना चाहते हैं तो उसको आपको कहाँ कहाँ प्रोवाइड करना चाहिए उसको समझते हैं। तो यहाँ पे जो इंटरनल Shear Wall आपको अगर प्रोवाइड करना है तो वो आपको प्रोवाइड करना चाहिए centre of each half of a building. तो समझ लीजिए यहाँ पे हमारा कोई एक बिल्डिंग है, तो यहाँ क्या करेंगे हम पहले इस बिल्डिंग को दो पार्ट में डिवाइड करेंगे। दो पार्ट में डिवाइड करने के बाद ये जो हमारा फर्स्ट पार्ट है इसके सेंट्रल पोर्शन में हम क्या प्रोवाइड करेंगे, Shear Wall को प्रोवाइड करेंगे। फिर जो सेकंड हाफ है इसके भी सेंट्रल पोर्शन में हम क्या प्रोवाइड करेंगे, Shear Wall को प्रोवाइड करेंगे। और ये जो हमारा Shear Wall होता है वो स्ट्रॉन्ग तभी होगा जब इसको हम कंटिन्यूस प्रोवाइड करेंगे हमारे फाउंडेशन से लेके हमारे जो टॉप लेवल है वहाँ तक, और उसके अंदर कोई भी ओपनिंग नहीं होनी चाहिए, तभी वो स्ट्रॉन्गेस्ट Shear Wall कहलाएगा। अगर उसके अंदर कोई भी ओपनिंग्स आती है तो जो हमारा स्ट्रेंथ ऑफ Shear Wall है वो कम हो जाएगी और वो उतनी तरह से हमारे लेटरल फोर्सेस को ट्रांसफर नहीं कर पाएगा हमारे फाउंडेशन लेवल में। तो यहाँ पे जो हमारी हाई राइज बिल्डिंग होती है उसमें जो हम Shear Wall प्रोवाइड करते हैं वो मोस्टली जो हमारा लिफ्ट एरिया होता है उसके साइड्स में हम प्रोवाइड करते हैं, और जो हमारा स्टेयरकेस होता है उसके साइड्स में भी हम प्रोवाइड करते हैं हमारे Shear Wall को। और यहाँ पे ये तो हो गया इंटरनली, और अगर आप एक्सटर्नली प्रोवाइड करना चाहते हैं तो यहाँ पे जो फर्स्ट डायग्राम में गिवन है Shear Wall आप ऐसे प्रोवाइड कर सकते हैं, या फिर जो सेकंड डायग्राम में गिवन है Shear Wall आप ऐसे भी प्रोवाइड कर सकते हैं। अगर यहाँ पे जो हमारा Shear Wall है इसके अंदर हम यहाँ पे ओपनिंग्स प्रोवाइड करते हैं हमारे डोर और विंडोज़ के लिए, तो उसको हम बोलते हैं पियर और स्पेंड्रल। अब वो क्या होता है उसको हम समझेंगे डिटेल में हमारे कोर्स के अंदर। फिर अब समझते हैं यहाँ पे हमको कौन कौन से स्ट्रक्चर में Shear Wall की रिक्वायरमेंट होती है। तो यहाँ पे देखिए ऑलमोस्ट जो भी बिल्डिंग्स होती हैं जो कि हाई राइज बिल्डिंग्स होती हैं उसमें जो एक्सटीरियर वॉल्स होते हैं वो शेयर वॉल्स ही होते हैं। जैसे कि आप यहाँ डायग्राम में देख सकते हैं ये एक हमारा हाई राइज बिल्डिंग है। तो यहाँ पे हम देखेंगे साइड में ये कॉर्नर पॉइंट्स में ये क्या है हमारा Shear Wall है। सिमिलरली ये देखेंगे ये जो हमारा वॉल है ये क्या है हमारा एक Shear Wall है, लेकिन इसमें कुछ ओपनिंग भी प्रोवाइडेड है।
और ये पूरे हमारा वॉल क्या है, हमारा पूरा आर सी सी स्ट्रक्चर का वॉल है। और यहाँ पे जो हमारे इंटरनल shear wall है वो मोस्टली हम प्रोवाइड करते हैं जो हमारी हाई राइज बिल्डिंग्स होती हैं, स्कूल्स होते हैं जो कि हाई राइज बिल्डिंग के होते हैं, और जो कमर्शियल बिल्डिंग्स होते हैं उसके अंदर हम यहाँ पे इंटरनल shear wall को प्रोवाइड करते हैं। या फिर कोई भी स्ट्रक्चर जो कि हाई राइज बिल्डिंग है उसके अंदर आप इंटरनल shear wall को प्रोवाइड कर सकते हैं। फिर यहाँ पे जिस लोकेशन में अर्थक्वेक ज़्यादा आता है, यानी कि वो क्या है अर्थक्वेक प्रोन एरिया है, वहाँ पे जो भी हम बिल्डिंग डिज़ाइन करेंगे उन सभी बिल्डिंग में हमको shear wall की रिक्वायरमेंट होगी। Taller the building greater the need of internal shear wall, यानी कि जैसे जैसे हमारी बिल्डिंग की हाइट बढ़ती जाएगी वैसे वैसे हमारा जो नीड ऑफ shear wall है वो हमको प्रोवाइड करना ही होगा, क्योंकि हमारा जो लैटरल फोर्सेस आएंगे हमारे विंड के वजह से और अर्थक्वेक की वजह से, उनको रेजिस्ट करने के लिए यहाँ पे हमको shear wall को प्रोवाइड करना ही होगा। अगर हम यहाँ पे shear wall को प्रोवाइड नहीं करेंगे तो यहाँ पे लैटरल फोर्सेस के कारण हमारे स्ट्रक्चर में ट्विस्टिंग और टॉर्जनल मूवमेंट डेवलप होंगे, जिसके कारण अनइवन सेटलमेंट हो जाएगा हमारे स्ट्रक्चर में और अल्टीमेटली हमारा स्ट्रक्चर फेल हो जाएगा, यानी कि कोलैप्स हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारे स्ट्रक्चर में हमको shear wall provide करना ज़रूरी है जैसे जैसे हमारे स्ट्रक्चर की हाइट बढ़ती है। तो I hope आपको यहाँ पे shear wall के बारे में सारी कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आ गई होंगी। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।
Thanks for watching my video. Keep learning, keep practicing.